पहले चरण में कम वोटिंग के बाद बीजेपी में मंथन भी कम हो रहा है। वोट प्रतिशत के चलते बीजेपी अब अपनी रणनीति बदलेगी, तो इसको लेकर मंथन किया जा रहा है बीजेपी में। जिस तरह से वोट प्रतिशत कम हुआ, अपने आप आपको बता दें यहाँ पर आने वाले चरणों में मतदाताओं से बीजेपी अपील भी करेगी और इसको लेकर मंथन किया जा रहा है। मतदाताओं से घर से निकलकर मतदान करने की अपील होगी। तो पहले चरण की छह सीटों पर करीब 8% कम मतदान हुआ है। प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma का दावा है कि बीजेपी का वोट प्रतिशत कम नहीं हुआ है।
और VD Sharma जी ने सभी छह सीटें जीतने का दावा किया है, तो गहन मंथन हो रहा है, इंटेंस तरीके से इस पर थिंकिंग जारी है बीजेपी की कि आखिर ऐसा हुआ क्यों, क्यों इन सीटों पर जैसी वोटिंग एक्सपेक्टेड थी कि काफ़ी अधिक इनमें वोट प्रतिशत बढ़ेगा, यानी पिछली बार से 2019 से तुलना करें तो 24 में ये वोट प्रतिशत और बढ़ेगा, लेकिन क्या कारण था कि कम वोटिंग हुई पिछली बार से तुलना करें तो, ये बीजेपी के अंदर खाने में काफ़ी इस पर विचार मंथन की प्रक्रिया चल रही है। हमारे executive editor political affairs Manoj Saini ने इसी मसले पर बात की प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma जी से, क्या कुछ कहा VD Sharma जी ने, सुनिए।
खजुराहो लोकसभा में है, लोगों से बात कर रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन खजुराहो लोकसभा के वर्तमान सांसद और प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma रोज जब निकलते हैं तो सबसे पहला काम यही होता है कि भगवान मतंगेश्वर के दर्शन कर लें। और ये मंदिर है, अति प्राचीन मंदिर है, कहते हैं यहाँ के आशीर्वाद के बाद हर काम शुभ होते हैं। और आपने आज फिर दर्शन कर लिए, रोज का रूटीन है, जब खजुराहो आते तो दर्शन होते हैं।
मतंगेश्वर भगवान का ही आशीर्वाद है और उनका आज भी ये तो रूटीन में जब आता हूँ तो प्रयास होता है कि भगवान का आशीर्वाद लूँ और उनके आशीर्वाद से ही आज यहाँ जो भी कर पाने की क्षमता और शक्ति है वो भगवान का ही आशीर्वाद है।
कैसा मिलने वाला है इस बार खजुराहो में आशीर्वाद?
भगवान का आशीर्वाद है और इस बार हमेशा से जैसे मिला है वैसे इस बार भी और भगवान के आशीर्वाद से इस बार प्रचंड बहुमत की जीत, हर बूथ पर कमल का फूल खिलेगा।
वोट प्रतिशत थोड़ा गिरा है, छह विधानसभा, छह लोकसभा में सीटें हुई है,
उसको लेकर के जल्दी ही हम सब ने भी प्रयास किए हैं, आह्वान भी किया है और ज़्यादा से ज़्यादा मतदान हो ये हम प्रयास कर रहे हैं। थोड़ा सा पहले चरण में कुछ लोकसभाओं में लगभग 6-7% वोट कम हुआ है, लेकिन ये उदासी क्यों आई है कुछ लोगों में, लेकिन भाजपा का कार्यकर्ता प्रत्येक बूथ पर मतदान ज़्यादा से ज़्यादा हो इसके लिए प्रतिबद्धित भी और काम भी लगातार कर रहा है और इस दिशा में हम और थोड़ा प्रभावी कदम उठाने का काम हमने अभी शुरुआत की।
चिंता तो नहीं बढ़ा रहा है?
नहीं नहीं, कोई चिंता नहीं, चिंता दूसरों को है कि जो इतने डेमोरलाइज हैं, जो फीडबैक तो आ रहा है कि वो इतने डेमोरलाइज हो गए हैं कि वो वोट डालने में भी शायद कुछ कोताही बरत रहे हैं। तो मेरा तो अनुरोध है कि सभी लोगों से कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान हो, लोकतंत्र के लिए यही अच्छा होगा।
कह रहे हैं कि भले वोट का प्रतिशत गिरा है पर हम बढ़ाने की तैयारी में हैं, प्रयास कर रहे हैं, क्यों उदासीनता आई ये जरूर विचार हो सकता है, लेकिन अभी हाल ही में प्रधानमंत्री ने तारीफ भी की है तो चर्चा तो इसकी भी है। आसिफ खरे के साथ मनोज सैनी, बंसल न्यूज।
बड़ा अद्भुत प्राचीन मंदिर है, संयोग से मेरा भी जाना हुआ है खजुराहो में। मतंगेश्वर शिव जी का मंदिर है, बड़ा प्राचीन मंदिर है और भीतर जाकर वहाँ सूरज की किरणें भी अंदर भगवान शिव की जो शिवलिंग है उसका स्पर्श करती हैं और एक आप बड़ी अलग तरह की अनुभूति करते हैं वहाँ जाकर। सीधे चलेंगे इस समय खजुराहो, जहाँ हमारे साथी मनोज हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मनोज, चिंता की बात तो है कि क्यों कम हुआ, क्योंकि बीजेपी ये मानती है कि वोट प्रतिशत अधिक यानी बीजेपी को फ़ायदा। भले ही वीडी शर्मा जी ने ये बात कही कि चिंता दूसरे करें, लेकिन आपके पास ऑफ द रिकॉर्ड अंदर खाने की क्या खबर है कि अब अगले चरणों में जिस तरह से हम देख रहे हैं बीजेपी ने प्रचार और तेज कर दिया है, प्रधानमंत्री के Madhya Pradesh के दौरे और तेज़ हो गए हैं और ज़्यादा आक्रामक अभियान, प्रचार अभियान दिख रहा है, तो अब हम ये माने कि वोट प्रतिशत पहले चरण से सबक लेके अगले चरणों में बीजेपी हमें वो एक बदले प्रचार अंदाज में नजर आएगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने नारा दिया था कि इस बार जो वोट शेयर है वो अड़सठ फीसदी से पचहत्तर फीसदी तक लेकर जाना है, लेकिन जो पहले दौर का मतदान हुआ उसमें निश्चित रूप से वोट प्रतिशत गिरा। और शरद जी, आप बेहतर समझ रहे होंगे VD Sharma जिस तरह से बात कर रहे थे, मतलब कहीं ना कहीं चिंता की लकीरें, चिंता की लकीरें इसलिए नहीं कि हार का सामना करना पड़ेगा जैसा दावा है भारतीय जनता पार्टी का, लेकिन जो अड़सठ फीसदी वोट शेयर यदि वो कम हुआ है और मतदाता कम निकला तो निश्चित है कि उस पर असर पड़ेगा और इसीलिए बीजेपी अपनी रणनीति बदलने जा रही है, कुछ नई जिम्मेदारियां सौंपने जा रही बूथ के लोगों को।
जी।
और ये आने वाले दो चार दिन में, मतलब आज से ये कार्यक्रम शुरू हो गया है, तो कहीं ना कहीं चिंता बढ़ाई है। और इस चिंता के बाद बीजेपी का मकसद यही होगा कि जो लक्ष्य तय किया गया है उस लक्ष्य तक पहुंचे।
हम्म।
कम कैसे हुआ ये निश्चित रूप से विचार का विषय है और पार्टी आला कमान यानी केंद्रीय नेतृत्व से लेकर राज्य स्तर पर इस पर विचार किया जा रहा है।
जी जी
इस वक्त की बड़ी खबर है।
बिल्कुल मनोज, और वहां आप टटोलते रहिएगा बुंदेलखंड की जनता का मन, और VD Sharma जी से भी जब भी मौका मिले तो आगे के प्रोजेक्शंस क्या हैं उन पर आप चर्चा करता करते रहिएगा। बहुत शुक्रिया आपका।